Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं निधि। सो, देखिए सुबह सुबह का नज़ारा कितना सुंदर और कितना कामिंग सूदिंग होता है। ये आप लोगों की एंजॉयमेंट के लिए मैंने ये लगाया है क्लिप। एंड आज के वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ मेरा एक नज़रिया अबाउट वेट लॉस और फिटनेस। आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे कि हम लोग इतना कुछ कर रहे हैं फिर भी हमारा वेट उतना ज़्यादा लूज़ नहीं हो रहा है और कंपैरिजन चल रहा है काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के मन में। तो आज मैं सारी बातें आप लोगों से डिस्कस करूंगी, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ज़रूर देखना चाहिए ताकि आपका भी एक नज़रिया बने about weight loss and fitness. और ब्रेकफास्ट में मैंने बनाया था ये ढोकला, जिसकी रेसिपी एक दो वीडियो मतलब एक दो दिन के बाद मैं वीडियो ये एडिट करूंगी। पूरे दिन का डाइट प्लान शूट कर रही हूँ। सो ये भी आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया था, तो एक दो दिन में आपको इसकी रेसिपी मिल जाएगी। तो चलिए आज का वीडियो कंटिन्यू करते हैं, let's get started.
सो, मेरा ब्रेकफास्ट हो चुका है। मैंने जो ढोकला या खमण बनाया था, आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी इसलिए मैंने ये बनाया। मेरा आज प्लान कुछ और बनाने का प्लान था, बट मैंने कहा चलो फिर आज बना ही लेते हैं ताकि रेसिपी भी शेयर कर दें, जिनको बनाने का मन है वो बना पाएंगे। एनीवेज ये मेरी चाय है और अभी बज रहा है सवा नौ, ब्रेकफास्ट वगैरह सब हो चुका है, तो मैंने सोचा चाय बाद में, क्योंकि उसके साथ पीने का मतलब नहीं था चाय। सो, जो मैंने अभी सीरीज़ डाली थी ना अपनी फिफ्टीन डेज़ वाली, वो उस पर कई लोगों के कमेंट आ रहे थे। एक्चुअली दो तीन क्वेश्चंस थे जो बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं और मुझे लगता है कि उनका आंसर मैं करती तो हूँ कमेंट बॉक्स में, बट मुझे लगता है कि इस चीज़ को डिटेल में एक वीडियो के थ्रू ही मैं समझा पाऊँगी अपनी फ़िलॉसफी। तो सुबह सुबह वीडियोस बनाने का यही एक हर्डल है कि आरव मुझे बार बार आके डिस्टर्ब करता है। तो मैं कह रही थी कि मेरे पास तीन ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं जिनका मुझे लगता है कि एक सेपरेट आंसर मेरे पास है, जो मैं आप लोग को अपना माइंडसेट, जो मेरा फिलॉसफी है या मेरे व्यूज़ हैं वो मैं शेयर कर सकती हूँ और हो सकता है आप लोग रिलेट कर पाएँ। कभी कभी क्या होता है, बहुत ही कॉमन सी चीज़ें होती है बट हमारे दिमाग में वो क्लिक नहीं करती हैं। मेरे साथ ऐसा बहुत बार होता है और फिर हम जब सुनते हैं वो बातों को तो हमें लगता है कि अरे येस, ये है वो बात जो मुझे पता थी बट क्लिक नहीं कर रही थी। तो मैं आज एक क्वेश्चन पे बात करूंगी, पहले तीनों क्वेश्चंस आपको बता देती हूँ। तो एक क्वेश्चन ये आता है कि हम बहुत ज़्यादा डाइट वगैरह सब फॉलो कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं वो भी कर रहे हैं, बट हमारा वेट लूज़ नहीं हुआ। आपने इतना वेट लूज़ कर लिया, हमारा तो इतना ही वेट लूज़ हुआ। आपने पाँच के जी किया, हमारा तो सिर्फ एक ही के जी हुआ, हम इतने दिन से कर रहे हैं। ये एक बहुत ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन आ रहा है। आंसर मैंने किया है बट आज मैं ढंग से आपको अपनी आ, बात बताऊंगी। तो सेकंड क्वेश्चन ये है कि आ, ये जो डाइट मैं फॉलो करती हूँ रुजुता मैम इंस्पायर्ड, इसमें क्या है कि आपको हर around seven to eight meals लेनी होती है। तो उस पर लोगों का ये क्वेश्चन है कि यार इसमें तो दिन भर कुछ ना कुछ खाते रहते तो इससे क्या वेट लूज़ होगा? होगा भाई। <laughs> तो कैसे होगा, क्या इसके पीछे लॉजिक है या मतलब मेरे क्या थॉट्स है, ये मैं ज़रूर आप लोगों को बताना चाहूँगी कि किस तरीके क्यों ऐसा है कि हम इतना कुछ खाते हैं फिर भी हमारा वेट लूज़ होता है, वो क्यों होता है वो मैं आपको बताऊँगी दूसरे किसी वीडियो में। और थर्ड क्वेश्चन एक और है कि आ, मतलब हम करना तो चाहते हैं और हम करते भी हैं, लेकिन हम लंबे टाइम तक इन चीज़ों को फॉलो नहीं कर पाते हैं। देखिए क्या होता है, आपका थोड़ा बहुत वेट है या आप मैनेजमेंट में, वेट मैनेजमेंट में है तो आपका चीज़ें ना बड़ी सॉर्टेड होती है, बड़ी जल्दी जल्दी हो जाती है। बट अगर आप शुरू कर रहे हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा अनहेल्दी लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं और आपको हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करनी है अब ये वाली, तो आप को आ, मतलब होता है कि आप क्या करते हो, पंद्रह दिन बीस दिन तक आप बड़े शिद्दत से करते हो कि नहीं मुझे करना है करना है, एंड then फिर गिव अप होने लग जाता है वो धीरे धीरे। तो वो कैसे मेंटेन करें कि हम हमेशा इस चीज़ को लाइफ लॉन्ग फॉलो कर पाएँ, कैसे हम उतना पेशेंस रखें, तो उस पर भी मतलब मेरे को लगता है कि मुझे बात करनी चाहिए। तो ये जो सेकंड मतलब लास्ट टू क्वेश्चंस मैंने बोले, ये मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में या जो भी अपकमिंग वीडियोज़ होंगे मैं ज़रूर आपसे बात करूँगी। आप मेरे चैनल पर ज़रूर बने रहिए, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जो चीज़ें मैंने Uh, सीखी है, मैंने लर्न की है थ्रू my life stages, मैं बहुत ज़्यादा पहले, अभी भी नहीं हूँ, लेकिन पहले मैं बिल्कुल भी फिटनेस और उसमें थी नहीं, मुझे इतनी रिक्वायरमेंट भी नहीं थी और uh, था भी नहीं। लेकिन पोस्ट प्रेगनेंसी जब मैं थोड़ा सा आई, मैं अनहेल्दी महसूस करने लगी और मैंने देखा कि बहुत बिजीनेस है, मेरी कोई लाइफस्टाइल ही नहीं रहेगी, then फिर मैंने इन चीज़ों पर वर्कआउट करना शुरू किया। और वहाँ से मैंने uh, मेरा वैसा है कि मैं uh, कह सकते हैं कि मैं totally hundred percent fitness freak type people नहीं हूँ, मैं वैसी नहीं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि बेसिक्स मेरे, मतलब मैं एक एवरेज टाइप ऑफ पर्सन हूँ। मैं किसी भी चीज़ में एक्सेल नहीं करती हूँ, लेकिन हाँ एवरेज मैं करती हूँ कि वो मैं फिजिबली कर पाऊँ लाइफ लॉन्ग। तो बस मेरा जो भी अप्रोच आप देखेंगे वो ऐसा ही रहेगा कि एक कॉमन पर्सन भी उस चीज़ को कर सकता है, जो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं है या बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड नहीं है, फिर भी वो उन चीज़ों को कर सकता है। ऑफ कोर्स अगर आप बहुत ज़्यादा अपना एफर्ट डालेंगे, आप एक्सपर्टीज़ में जाएंगे तो आपके रिजल्ट्स भी वैसे ही आएंगे, और अगर आप एवरेजली जाएंगे तो आपको रिजल्ट भी उसी पेस पे मिलेंगे। ऐसा एकदम फास्ट ऐसा नहीं होगा कि आप सब कुछ आराम आराम से कर रहे हैं और रिजल्ट आपको क्विकली मिल जाए, ऐसा नहीं होगा। सो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, रिजल्ट जब भी मिले, मैं बस अपना अप्रोच जो है वो सही रखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि मैं अपने आप में ऑनेस्ट हूँ कि यार मैं तो सब सही कर रही हूँ, अब फल जो भी होगा वो मिलेगा, कर्म करो और फल की इच्छा मत करो, काइंड ऑफ वैसा फिलोसफी फॉलो करती हूँ। तो मैं, मेरे को लगता है कि आ, मेरे जैसे कई लोग हैं जिनकी हेल्प मैं कर सकती हूँ। तो आप मेरे चैनल पर बने रहिए, आगे भी दो videos at least lined up हैं जो कि मैंने बता दी है ये टॉपिक पे है। चलिए अब आज के मैं क्वेश्चन पे आती हूँ कि हमारा वेट लूज नहीं हो रहा, हम सब कुछ कर रहे हैं, स्टिल हमारा या तो वेट लूज नहीं हो रहा है या तो हमारा वेट जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं। जैसे मतलब मेरा फिफ्टीन डेज मैंने फॉलो किया था तो उसमें मेरा फाइव के जी के आसपास वेट लूज हुआ था, बट कुछ लोगों का एक के जी लूज हुआ, किसी का दो के जी लूज हुआ। तो ये जो एक प्रॉब्लम है उस पर हम बात करेंगे। सो आगे बढ़ने से पहले दो पॉइंट मैं आपको बोलना चाहूँगी। अगर आप सब कुछ अच्छे से फॉलो कर रहे हैं, Uh, मतलब एक्सरसाइज भी, डाइट भी, अपनी लाइफस्टाइल को भी आपने बेहतर कर लिया, फिर भी आपका वेट लूज़ नहीं हो रहा है या उस पेस पे नहीं हो रहा है जितना आप एफर्ट्स डाल रहे हैं, तो आप uh, एक बार अपना चेकअप करा लीजिए, क्योंकि कई हार्मोनल प्रॉब्लम्स जो होती है, लाइक आपका थायराइड है, पीकॉस है, पीकॉड है, इस टाइप की कोई भी चीज़ अगर आपको हो रही है तो उसकी वजह से भी ऐसा होता है कि आपकी बॉडी उस तरीके से रिस्पॉन्ड नहीं करती है जैसा कि आप एक्सपेक्ट करते हैं। तो बेहतर है कि अब क्या होता है, या तो आपको वो डिजीज़ पहले से ही हो, थायराइड वगैरह पहले से ही हो तो आपको पता ही होगा, लेकिन कई बार आपको पता नहीं होता और आपको लगता है यार मैं तो सब सही कर रही हूँ, मैं हेल्दी भी हूँ, बट मेरा नहीं हो रहा है, तो आपको चेकअप करा लेना चाहिए। हो सकता है कि इस चीज़ से ही आप पकड़ में आ जाए आपकी जो भी प्रॉब्लम है। और ये सारे लाइफस्टाइल प्रॉब्लम्स होती हैं और ठीक हो जाती है, तो घबराने की भी कोई ज़रूरत नहीं है अगर कुछ ऐसा होता है तो। दूसरी चीज़ कि आपकी बॉडी जो है वो पर्टिकुलर सिस्टम जो आप फॉलो कर रहे हैं उसमें यूज टू हो गई है, हैबिचुअल हो गई है, इसलिए वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है। जैसे कि अगर आप मान लीजिए वॉकिंग करते हैं, ठीक है, आप दो किलोमीटर वॉकिंग करते हैं और आप आपका इनिशियली वेट लूज हुआ, बट अब आप रेगुलर करते हैं बट आपको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, तो आपको और ज़्यादा पुश करना है, अपनी बॉडी को और ज़्यादा पेन देना है या फिर वो हीट देनी है, मतलब आप समझ रहे हैं ना। अब वो उस चीज़ की, अब वो उसका कंफर्ट जोन हो गया, इसलिए वो रिस्पॉन्ड नहीं करी, आपकी कैलोरीज बर्न नहीं हो पा रही है उस तरह से, इसलिए आपको और ज़्यादा एफर्ट डालने पड़ेंगे, कुछ चेंज करना पड़ेगा और ज़्यादा से हो सकता है वॉकिंग अब आप स्किप करके आप रनिंग कर लीजिए, आप जंपिंग कर लीजिए, या आप योगा कर लीजिए, या कुछ और कर लीजिए, कुछ चेंज लाइए। तो इसलिए मोनोटोनस लाइफ नहीं होनी चाहिए, आप हमेशा चेंज करते रहिए अपने वर्कआउट्स हो या आपकी डाइट भी हो, उसको भी थोड़ा बहुत आप चेंज करते रहिए। हमेशा एक जैसी चीज़ रखेंगे तो आपकी बॉडी हैबिचुअल हो जाएगी, आप भी बोर हो जाएंगे। तो ये दो पॉइंट वो हैं जो आप कर सकते हो अगर आपने आ, मतलब आपको प्रॉब्लम हो रही है तो। अब मैं एक फिलॉसफी पे आती हूँ जो आपको समझाने की कोशिश करती हूँ कि वेट लॉस एक्चुअली में वेट जो है वो है क्या। हमारी बॉडी का वेट एक्चुअली में सिर्फ आ, हमारा अनहेल्दी फैट ही नहीं है, हमारी बॉडी में बोन्स हैं, ऑर्गन्स हैं, पानी है और उसके अलावा फैट वगैरह है, मसल्स है, इतनी सारी चीज़ें, इन सब को मिला के मतलब जो भी कुछ हमारी बॉडी में है ना वो सब का अपना एक वेट होता है। चाय मेरी ठंडी हो गई है। हम्म तो सब चीज़ों का अपना वेट होता है। आपका कंट्रोल आपके बोन्स पे या आपका ऑर्गन्स पे ये आपका कंट्रोल नहीं है। आप क्या चीज़ें कर सकते हो, या तो आप अपने मसल वेट पे काम कर सकते हो, दूसरा अनहेल्दी फैट जो आपकी बॉडी में है आप उस पर काम कर सकते हो। पानी की रिक्वायरमेंट तो आपकी बॉडी को चाहिए ही चाहिए, तो उसको आप कम नहीं कर सकते हो, ठीक है, तो उसका वेट भी उतना ही रहेगा समहाउ। तो आप बेसिकली ये दो चीज़ों पे काम कर सकते हो, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है आपका अनहेल्दी फैट, जिस पे आपको काम करना है, ठीक है। ये तो वेट के बारे में हो गया। अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल पहले दूंगी, स्टोरी जैसी सुनाऊंगी, then फिर मैं आगे बढ़ूंगी। फॉर एग्जाम्पल घर में दो बच्चे हैं, ए एंड बी, ठीक है। ये ए और बी जो हैं ये आ, मतलब डेली दिन में दस चम्मच शक्कर यानी कि चीनी, शुगर खाते हैं, क्योंकि इनको पसंद है, कोई लॉजिक नहीं है इनको, इनको ये टेन स्पून्स ऑफ शुगर ये खाते ही खाते हैं, इनको पसंद है खाना। लेकिन हम सबको पता है कि इतनी शुगर खाना is not healthy, is not good. तो मैंने इन दोनों बच्चों से कहा कि बेटा तुम लोगों को अपना जो शुगर इंटेक है वो कम करना पड़ेगा, आपको एटलीस्ट दो चम्मच तक आप बस कर सकते हो एट मैक्स, आपको कम करना पड़ेगा बस। अब मैंने बोल दिया इन लोगों को, लेकिन ए और बी दोनों को मैंने समझाए अपने जो भी फ़ायदे नुकसान समझाए, दोनों समझ भी गए, बट दोनों ने कहा नहीं नहीं मुझे तो आदत है दस चम्मच खाने की, तो मैं कैसे छोड़ सकते हूँ सकता हूँ जो भी है। तो इसने बी ने अग्री किया, बी ए है, बी ने अग्री किया कि ठीक है आज मैं ट्राई करूंगा कि दिन भर में पाँच चम्मच जो है वो गिव अप कर सकूँ, लेकिन फिर भी पाँच चम्मच तो मैं खाऊंगा ही। इसने बोला कि ठीक है मैं भी ट्राई करूंगा कि पाँच चम्मच छोड़ दूं और पाँच चम्मच खा लूँ, अभी आज के लिए इतना टारगेट लेते हैं। इन लोगों ने ट्राई किया, but at the end of the day इसका हमने नोटिस किया तो इसने अपना जो ट्राई किया इसका सक्सेसफुल रहा और इसने पाँच चम्मच चीनी खाना छोड़ के सीधे पाँच चम्मच पे आ गया, दस से सीधे पाँच पे आ गया। और इसने इसने कोशिश तो की बट इसको मन नहीं मान रहा था, ये रह नहीं पा रहा था जो भी है, तो इसने तीन चम्मच शुगर गिव अप की और ये सात चम्मच शुगर तक रह पाया। ये चीज़ चलती रही चलती रही और एट the end जो हमारा टारगेट था दो चम्मच इंटेक करने का, वो ये वाला बी जो है इसने बहुत जल्दी विद इन अ मंथ ये दो चम्मच शुगर पे आ गया। दिन में सिर्फ दो चम्मच शुगर खाता था। बट ये जो हमारा ए बच्चा था ये है, ये इस चीज़ को करने में ये एक महीने में करीब आपका तीन चार चम्मच गिव अप कर पाया और ये धीरे धीरे, लेकिन at the end of three months दोनों ही जो बच्चे थे ये दो चम्मच शुगर पे आ चुके थे। कहने का मतलब, लेकिन एक और चीज़ मैं इसमें ऐड करना चाहूँगी, लेकिन जब ये बंदा आया तो ये तो खुश था, लेकिन ये जब बंदा जब दो चम्मच शुगर पे आया तो इसकी तबीयत जो है वो गड़बड़ होने लग गई। फिर जब डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने कहा कि इसके बॉडी में शुगर कम है, इसको शुगर आप ज़्यादा खिलाइए, इसको शुगर की ज़रूरत है। तो इसने फिर अगेन इसको बढ़ा करके चार चम्मच शुगर की गई, तब जाके ये हेल्दी महसूस करा। अब यहाँ पर मैं दो पॉइंट्स बताना चाहती हूँ कि यहाँ पर देखिए दोनों ने गिव अप किया, at the end of three months दोनों ही अपने टारगेट जो था वो अचीव कर चुके थे। हमें कहीं रेस नहीं करनी है, हमें कहीं आ, कोई ट्रेन नहीं पकड़नी है, तो ठीक है अगर तीन महीने में भी दोनों बराबर आए, एट the end तीन दोनों जो है अपने टारगेट को अचीव कर चुके हैं, इसलिए जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़ कि इसकी जो बॉडी थी उसकी नीड जो थी वो एक्स्ट्रा ज़्यादा शुगर की थी, तो आप ज़बरदस्ती अगर टारगेट रखोगे कि दो ही चम्मच खाना है तो वो बेचारा बच्चा सफ़र करेगा, तो इसीलिए आप उसकी बॉडी को रिस्पॉन्ड करने दो। तो अ, अ, मतलब लास्ट में जो कंक्लूजन निकला वो ये कि ये दो चम्मच शुगर हमेशा खाएगा लाइफ लॉन्ग, जब कभी इसका बीच में मन गड़बड़ होगा तो ये तीन चार चम्मच भी खा सकता है, बट हमेशा अब इसकी हैबिट जो है इसने कंट्रोल कर करके कर करके दो चम्मच की आदत बना ली। बट ये ये भी दो चम्मच की आदत बना चुका था, बट इसकी बॉडी ने हेल्प नहीं की इसकी और ये चार चम्मच को इसने कंटिन्यू किया। अब हम अपनी बॉडी को सेम पेस पे रखते हैं। ये मेरी बॉडी है, ये बहुत इंटेलिजेंट है और इसको कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं होती, बॉडी इतनी स्मार्ट होती है, हर चीज़ आपको बताती है। आपको क्या करना है, जस्ट थोड़ा सा गाइड करना है कि एग्जैक्टली आप चाहते क्या हो अपनी बॉडी से, अपनी लाइफ से, वो उसमें आपका हेल्प करती है। ठीक है, अब आप चाहते हो कि मैंने अगर पाँच के जी वेट लूज़ किया तो आप भी पंद्रह दिन में पाँच के जी वेट लूज़ कर लो। मैं हमेशा पाँच के जी, ऐसा नहीं कि मैं हर पंद्रह दिन डाइट करती हूँ तो मेरा पाँच के जी के आसपास वेट लूज़ हो जाता है। भाई उस टाइम मेरा मेटाबॉलिज्म अच्छा रहा, मेरी बॉडी ने अच्छे से रिस्पॉन्ड किया और मेरा वेट लूज़ हो गया। बट आज मैं करूँगी तो ज़रूरी नहीं है कि मैं पाँच ही कर पाऊँ, हो सकता है मैं भी एक ही के जी लूज़ कर पाऊँ, तो it depends. ठीक है, अब मेरी बॉडी के पास जितना भी एक्स्ट्रा वेट होगा, मतलब अनहेल्दी वेट होगा, बॉडी खुद ब खुद उसको लूज़ करेगी। अगर वो नहीं लूज़ करना चाह रही है, it means कि आपकी बॉडी के लिए फ़िलहाल उतने वेट की ज़रूरत है। वेट बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि आप मतलब वेट नहीं होगा तो फिर आप होगे कैसे, आपकी एग्जिस्टेंस आपके वेट पे ही है। यहाँ पर हम बात करें सिर्फ अनहेल्दी फैट की, यहाँ पर हम इस चीज़ की बात कर रहे हैं। तो आपकी बॉडी में जितना भी एक्स्ट्रा फैट है, अनहेल्दी फैट है, वो धीरे धीरे जो इकट्ठा रहता है और वो आपको और डिजीजेस क्रिएट करता है, हम उस अनहेल्दी फैट की बात कर रहे हैं, वो धीरे धीरे लूज होगा। आपको स्टार्ट करना है, आपकी बॉडी धीरे धीरे पहले वो देखेगी कि हाँ भाई आप ये चीज़ कंटिन्यू कर भी रहे हो कि नहीं कर रहे हो। अगर आप कंटिन्यू कर रहे हो तो वो एक पेस के बाद आपकी बॉडी उस तरीके से रिस्पॉन्ड करने लगेगी। हो सकता है कि वो आपको शुरू में कुछ थोड़ा सा ही वेट आपका लूज हो, उतना ही बॉडी ने डिसाइड किया कि भाई अभी अगर इससे ज़्यादा इसका वेट लूज हुआ तो इसको प्रॉब्लम हो सकती है। जो कि फैट डाइट और इन सब में क्या होता है, ऐसे तो आप भूखा रह लो, कुछ मत खाओ, आपका वेट लूज हो जाएगा दो दिन में, हफ्ते भर में, जो भी आप दो दिन भूखा, दो दिन तो आराम से आप भूखा रह ही सकते हो। अगर आप दो दिन कुछ मत खाओ और आप अपना वेट स्केल पे वेट मेजर करो, आपका वेट तो दो दिन में मैजिकली वो हो जाएगा। लेकिन उससे क्या होगा, आपकी बॉडी में चीज़ों की डेफिशिएंसीज क्रिएट हो जाएंगी, क्योंकि आपकी बॉडी लूज नहीं करना चाहती है, आप ज़बरदस्ती उसको फोर्स कर रहे हो। तो वो जैसे वो ए बच्चा था ना हमारा, बीमार पड़ने लगा था क्योंकि उसको ज़रूरत थी, आपकी बॉडी बीमार पड़ने लगेगी। और ये ज़रूरी नहीं कि वो बीमारी आपको आज दिखे, वो आपको लेटर एज में जब आपके आर्थराइटिस हो रहा होगा क्योंकि आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी हो गई होगी, या फिर आपको थायराइड हो गया, या फिर ये हो गया वो हो गया, वो इसीलिए क्योंकि आपका लाइफस्टाइल अच्छा नहीं है, आपकी हैबिट्स अच्छी नहीं है और आप अपनी बॉडी को अननेसेसरी फोर्स एंड पुश कर रहे हो। आपकी बॉडी और अपने बीच में तालमेल बैठाइए, वो जितना रिस्पॉन्ड कर रही है उसको उतना उसी पेस पे करने दीजिए। आपका टारगेट कहीं नहीं कि आपको एक महीने में कुछ कर लेना है। क्या करना है यार, वेट लूज करके क्या करना है आपको? कहीं मतलब मान लीजिए सेलिब्रिटीज जो है उनका प्रोफेशन है, वो इस चीज़ का पैसा उनको मिलता है, हमको तो नहीं मिलता है। हमें क्या चाहिए, हम हेल्दी रहें। अच्छा, अब वेट लॉस में एक फिलॉसफी मेरी जो दिमाग में आती है वो ये कि आप अपने आप से पहले पूछिए कि आप वेट लॉस करना चाहते हैं या फिटनेस अचीव करना चाहते हैं। मैं आपको गारंटी से बता रही हूँ, अस्सी परसेंट ऑफ पीपल जो मुझे इस वक्त सुन रहे हैं, अगर वो ध्यान से सोचेंगे ना तो उनको समझ में आएगा कि नहीं, हमको वेट लॉस एग्जैक्टली हमको वेट लॉस नहीं चाहिए, हमको फिटनेस चाहिए। हमारा वेट ज़्यादा रहता है तो हमें प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, एक तो हमें मतलब बहुत सारी बीमारियां हैं जो अनहेल्दी वेट की वजह से आ जाती है। लेकिन ऐसा हंड्रेड परसेंट नहीं है कि जिनका एक्सेस वेट है वो बीमार होंगे। आप अगर आपने अपने आसपास ऑब्जर्व किया हो तो ऐसा नहीं है कि जिनका बहुत ज़्यादा वेट होता है, एक्सेस वेट होता है, वो बीमार ही होते हैं, ऐसा नहीं है। बॉडी is just एक शेप है, सबका अपना अपना शेप है। तो बीमारी अगर अनहेल्दी वेट है, अगर अनहेल्दी चीज़ें आप खा रहे हो उसकी वजह से वेट आ रहा है, तो it means आपको डिजीज़ हो सकते हैं। बट कुछ लोगों का ऐसा नहीं होता कि अनहेल्दी फैट बहुत ज़्यादा हो तो उनको प्रॉब्लम्स नहीं होती in spite of having a lot of weight.
तो ये एक चीज़ हो गई। एंड दूसरा चीज़ कि फिटनेस जो है ना, हेल्थ जो है, हेल्दी वेट जो है वो डिपिक्ट आप कैसे कर सकते हो कि आप अगर अच्छा महसूस करते हो, दिन भर आप पॉजिटिव महसूस करते हो, हैप्पी महसूस करते हो, बहुत फ़र्क पड़ता है आपके इनर हेल्थ पे। हेल्थ की वजह से आपके आउटर जो आपका चीज़ है, जो भी आपका बिहेवियर है, उसमें बहुत फ़र्क पड़ता है। ऐसा नहीं है कि किसी ने हमको अपसेट कर दिया हम सिर्फ तभी अपसेट होते हैं, ऐसा नहीं होता। आपने अगर नोटिस किया तो कई बार ऐसा होता है कि हम बिना बात के खुद से अपसेट हो रहे होते हैं। तो वो इसलिए हो रहे होते हैं क्योंकि हम इंटरनली अच्छा नहीं महसूस करते और हमारे हार्मोन्स जो हैं वो हमें हैप्पी या फिर सैड या फिर हर्ट या जो भी चीज़ें हैं वो हमें बनाते हैं। तो इसीलिए अगर वेट लॉस जो हम एग्जैक्टली मैं अगर अपनी बात करूँ, वेट लॉस करने का जो एक टारगेट है वो एक्चुअली में डायरेक्टली ना होकर अनकॉन्शियस माइंड में मेरे ऐसा चल रहा है कि मेरे को वेट लॉस करना है, मेरे को वेट लॉस करना है, बट जो फैक्ट है वो ये है कि मेरे को वेट लॉस नहीं करना है। मुझे स्केल पे जाकर के पैंतालीस, जैसे अभी मेरा है, मेरा टारगेट क्या है कि मैं पचपन के आसपास राउंड करती रहूँ, बट फिर भी मैंने वेट लॉस किया तो मेरा तिरेपन के आसपास आ गया था वेट, तिरेपन या बावन ऐसा कुछ हो गया था। तो मेरे लिए वो टारगेट ही नहीं है, जबकि मेरी एज के और मेरी हाइट के हिसाब से अगर मेरा पचास इक्यावन तक के वेट रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है, आइडियल वेट। बट मुझे आइडियल वेट पे जाना ही नहीं है क्योंकि मेरे अंदर एक वेट रहेगा तभी मेरी एक पर्सनैलिटी भी बनेगी। तो मैं चाहती हूँ मेरा वेट जो है वो पचपन के आसपास घूमता रहे, ठीक है। तो वेट लॉस करना तो एग्जैक्टली मेरा टारगेट नहीं है। मेरा टारगेट ये है कि हाँ मैं हेल्दी रहूँ ताकि मैं हैप्पी रहूँ, मेरे अंदर एनर्जी बनी रहे और मैं सारे काम जो मेरे घर के हैं या मेरे बच्चे के हैं वो मैं जिम्मेदारियाँ जो है मेरी वो मैं अच्छे से उनको निभा पाऊँ। तो वो बहुत ज़रूरी है। आपकी बॉडी में किसी तरीके की डेफिशिएंसी ना हो, आप अच्छा महसूस करें, आप स्टेबल रहें, फिटनेस आपका रहे, आपके अंदर वो स्ट्रेंथ रहे कि ऐसा ना हो कि आपके सामने कोई चीज़ गिरी है तो आपको उठाने में बड़ा कष्ट हो रहा है, या आपने आ, सब्जी मार्केट जाके आप सब्जी लेकर आए उसके बाद आपकी हालत ऐसी हो गई कि बस अब आपसे कोई काम नहीं हो रहा क्योंकि अब आप थक गए हो, या मार्केट करके आए तो सर में दर्द होने लग गया, पूरा दिन स्पॉइल। ये जो है ना स्टैमिना आपकी बॉडी में होना चाहिए, ये आपको नींद अच्छे से आनी चाहिए। ये एक्चुअली में पैरामीटर्स हैं जो डिफाइन करते हैं कि आपका वेट लूज हो रहा है कि नहीं। Because weight lose करना कोई कोई बहुत बड़ी चीज़ या कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। वेट लॉस एक्चुअली में सबकॉन्शियस माइंड में हम फिटनेस चाहते हैं, मोस्टली लोगों की मैं बात कर रही हूँ कि हम वेट लॉस बोलते ज़रूर है बट एक्चुअली में हम फिटनेस चाहते हैं। तो मेरे वीडियोस देख करके आपको एक फिटनेस लेवल Uh, मतलब मैं उसी पे काम कर रही हूँ। अभी मैं हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं हूँ बट मैं उस पर ही डे टू डे बेसिस पे कुछ ना कुछ पढ़ती रहती हूँ, कुछ ना कुछ फॉलो करती रहती हूँ। तो बस मैं आप सबसे यही बोलूँगी कि बहुत सारे लोग जो मुझसे ये पूछते हैं कि हमारा वेट लूज़ नहीं हो रहा, हम सब कुछ कर रहे हैं कर रहे हैं, have patience. आपको कहीं कोई ट्रेन नहीं पकड़नी है, कुछ आपका बिगड़ नहीं रहा। अगर आपकी कोई मेडिकल कंडीशन है तो ऑफकोर्स आपको एक्सपर्ट लोगों से बात करनी चाहिए, डॉक्टर से बात करनी चाहिए, वो एक अलग मैटर है। बट इन जनरल टर्म की मैं बात कर रही हूँ। और ऐसा नहीं है कि Uh, मैंने सिर्फ पंद्रह दिन में वेट लूज़ कर लिया है, मेरी खुद की एक जर्नी रही है थ्री इयर्स के आसपास की। तो ऐसा नहीं है आप कह सकते हो कि अरे आप तो बड़ी बड़ी बातें कर ले रहे हो क्योंकि आपका तो लूज़ है, आपका तो कम है। ऐसा नहीं होता है। वेट लूज़ करना चाहे आपको दो के जी करना हो चाहे आपको पाँच के जी करना हो, आपको एफर्ट्स, मेहनत और डिटर्मिनेशन उतना ही चाहिए होता है। और मेरी खुद की ये जर्नी थ्री इयर्स की रही है, मैंने धीरे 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 करके चीज़ों को आ, पाया है। तो ऐसा नहीं है कि मैंने विद इन ओवरनाइट ऐसा कुछ मेरे साथ मैजिक हुआ नहीं हुआ है। तो इसलिए मैं कह सकती हूँ, मैं आप लोगों को समझा सकती हूँ, मेरे पास है वो हक, है वो राइट। और आप लोग भी अपने आप को पेशेंस रखिए, अपने अंदर मोटिवेट रखिए। मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है, मतलब मेरे लिए तो है, मैं वीडियोस बनाती हूँ उससे भी मुझे मोटिवेशन मिलता है, मुझे कोई कुछ कहता है तो उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, आप लोग इतने अच्छे अच्छे कमेंट करते हो मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो आप भी मेरे वीडियोज़ देख के इंस्पायर और मोटिवेट हो सकते हो। कुछ बहुत डिफरेंट नहीं करना होता है, लेकिन होता है ना कि जब कोई और भी कर रहा है तो हम भी लगे तो कर लेते हैं। जैसे वॉकिंग का क्या होता है कि भाई कोई साथी मिल जाए तो हम उसके साथ लें, हमारा मन नहीं भी होगा तो चलो चले जाएंगे, जबकि हमको तो पता ही है ना कि डेली वॉकिंग करनी चाहिए या जो भी वर्कआउट करना चाहिए। बट कोई अगर पार्टनर मिल जाता है तो हमारा होता है कि चलो आज हमारा मन नहीं है तो हम तब भी कर लेंगे, उसका मन नहीं होगा तो हम उसको करवा लेंगे। तो ये बस उस तरीके की चीज़ है कि ऐसा नहीं है कि मैं बहुत बड़ी आपको कोई यहाँ पर एक्सपर्ट एडवाइस और ये और वो दूंगी, ऐसा नहीं है। यह मैं एज अ फ्रेंड, मैं आपकी वर्चुअल फ्रेंड बन सकती हूँ। आप मेरे साथ अपनी चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं, मैं रेसिपीज़ शेयर करती हूँ, आप वो ट्राई कर सकते हो। आप अपनी कोई चीज़ मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताओ तो मैं उसको फॉलो, कई लोग मुझे कई चीज़ें एडवाइस करते हैं, मैं उसको फॉलो भी करती हूँ। तो आप लोग से भी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपके पास कुछ अलग सी इन्फॉर्मेशन है या कोई रेसिपी है या कुछ भी ऐसा है जो आप मुझे बताना चाहते हैं, अपनी फ्रेंड को बताते, मैं भी आपकी फ्रेंड हूँ, आप मुझे बताइए, तो मैं उन चीज़ों को ट्राई करूँगी और आपके बारे में वीडियोज़ में बताऊँगी भी कि भाई इस बंदे ने मुझे ये हेल्प की। तो जस्ट हम एक कम्युनिटी क्रिएट कर रहे हैं जिसमें हम हर तरीके की मेरी लाइफ के एक्सपीरियंस मैं शेयर करती हूँ अपने चैनल पे। Not specifically मैं कोई फिटनेस या वेट लॉस की बात नहीं करती हूँ, मैं हर तरीके की बात करती हूँ, प्रेगनेंसी, जो भी फीमेल ओरिएंटेड वेलनेस वाले जो कॉन्टेंट होते हैं उस पर मैं काम करती हूँ। तो बेसिकली आपको चार चीज़ें फॉलो करनी है, अच्छी डाइट, अच्छा वर्कआउट एंड एक्टिव रहना है पूरे दिन भर में। ऐसा नहीं है कि कोई भी खाना खाया और सो गए, ये नहीं करना है आपको। स्ट्रेस नहीं लेना है और नींद प्रॉपर आपको लेनी है, आठ घंटे की, छः आठ घंटे की जितनी भी आप ले सको वो करना है। सो, ये है पूरा वीडियो का कंक्लूजन। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है, इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके अपना ओपिनियन बताइए कि आप क्या सोचते हैं, आप वेट लॉस करना चाहते हैं या आप फिटनेस अचीव करना चाहते हैं, तो ये कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आगे आने वाले और भी वीडियोज़ मैं आप लोग के साथ में शेयर करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, और कोई रिक्वेस्ट, कोई सजेशन हो तो वो भी मुझे बताना। और बस मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।